महाभारतांतर्गत व्याघ्र-गोमायूपाख्यान। यह उपाख्यान शांति पर्व के 111वें अध्याय में उपलब्ध होता है। इसकी कथावस्तु इस प्रकार है। पुरिका नगरी में एक पौरिक नामक राजा राज्य करता था। वह बड़ा ही क्रूर और दुष्ट प्रकृति का था। सदा दूसरे प्राणियों की हिंसा में लगा रहता था। मृत्यु के पश्चात उसे अगले जन्म में गोमायु की योनि प्राप्त हुई है। उस समय अपने पूर्व जन्म के वैभव का स्मरण कर उसे अत्यंत पश्चाताप और वैराग्य हुआ। अतः वह दूसरों के द्वारा दिए गए मांस का भी भक्षण नहीं करता था। उसने जीवहिंसा त्याग दी और अपने व्रत का दृढ़तापूर्वक पालन करने लगा। वह वृक्षों से स्वयं गिरे हुए फलों का आहार करता था। श्मशान भूमि में उत्पन्न होने के कारण वह वहीं रहता था। उसके मन में अन्यत्र जाकर रहने की इच्छा ही नहीं होती थी। गोमायु का पवित्र आचार व्यवहार उसके सजातियों को अच्छा नहीं लगा। अतः वे दंभपूर्ण मृदुभाषण के सहारे उसे धर्म से विचलित करने लगे। वे कहते हैं, भाई, तुम मांसाहारी जीव हो, श्मशान भूमि में रहते हो और फिर भी पवित्र आचार व्यवहार का पालन करना चाहते हो। तुम हमारे सदृश हो। हम तुम्हारे भोजन की व्यवस्था करेंगे। अपनी जाति का पारंपरिक भोजन ही तुम्हें ग्रहण करना चाहिए। उनकी बातें सुनकर वह गोमायु बोला, बंधुओं, दुष्ट आचरण के कारण ही कोई हमारी जाति पर विश्वास नहीं करता। श्रेष्ठ स्वभाव और सदाचरण से ही कुल की प्रतिष्ठा होती है। अतः मैं वही कर्म करना चाहती हूँ जिससे मेरे वंश का यश बढ़े। श्मशान भूमि में मेरे निवास का कारण यह है कि मेरे विचार से धर्माचरण के लिए आश्रम बनाकर रहना आवश्यक नहीं है। शुभाशुभ कर्म आत्मा की ही प्रेरणा से होते हैं। आश्रम में रहकर गौ की हत्या करने वाला पातक का भागी होगा ही। इसी प्रकार श्मशान आदि में रहते हुए गोदान करना क्या निष्फल होगा? तुम लोगों की जीविका निंदनीय, हिंसापूर्ण और उभय लोक में दुष्ट फल देने वाली है। अतः मैं उसे स्वीकार नहीं करता।
गोमायु के आचरण की चर्चा सर्वत्र फैल गई है। तब एक व्याघ्र ने उसे सम्मान प्रदान करते हुए उससे अपना मंत्री पद पर स्वीकार करने के लिए प्रार्थना की। व्याघ्र बोला, मैं तुम्हारे स्वरूप से परिचित हूँ। तुम मेरे साथ चल कर रहो और मनमानो भोग भोगो। परंतु मैं एक बात तुम्हें सूचित कर देता हूँ। हमारी जाति का स्वभाव अत्यंत कठोर होता है। यह बात लोक प्रसिद्ध है। यदि तुम कोमलतापूर्वक व्यवहार करते हुए मेरी हित सिद्धि में लगे रहोगे तो कल्याण के भागी बनोगे। तब गोमायु ने बोला, वनराज, आपने मेरे लिए जो बात कही है वह सर्वथा आपके योग्य है तथा आपके लिए सत्स्वभाव का सहाय खोजना भी उचित है। किंतु आपको नीति निपुण, विसंधि विग्रह में दक्ष, उत्तम और बुद्धिमान पशुओं को अपना मंत्री और सहायक बनाकर उनका गुरुवत सम्मान करना चाहिए। मुझे सुखभोग की इच्छा नहीं है। आपके पुराने सेवकों के साथ मेरे शील स्वभाव का मेल नहीं खाएगा। वे दुष्ट प्रकृति के जीव हैं। आपको मेरे विरुद्ध करेंगे। उनका प्रताप बढ़ा हुआ है, अतः वे मेरे अधीन रहना स्वीकार नहीं करेंगे। मैं पापियों से भी कठोरता व्यवहार नहीं करता। दूरदर्शी हूँ, उत्साही और बलिष्ठ भी हूँ। मैं स्वयं कृतार्थ हूँ और प्रत्येक कार्य सफलता के साथ कर सकता हूँ। राजसेवा से अनभिज्ञ हूँ। वन में स्वच्छंदतापूर्वक विचरता रहता हूँ। मेरे जैसे वनचारियों का जीवन आसक्ति रहित और निर्भय होता है। मैं निर्भयतापूर्वक प्राप्त जल और भय के साथ प्राप्त हुआ स्वादु अन्न में जल का ही वर्ण करूँगा। राजा के समीप रहने में भय ही भय है। राज सैनिकों में से जितने लोग दूसरों के लगाए मिथ्या कलंक के कारण राजा के हाथ से मारे गए हैं, उतने वास्तविक अपराधों के कारण नहीं। फिर उसने कहा कि यदि मुझसे मंत्रित्व का कार्य कराना ही हो तो मैं आपसे एक पण कराना चाहता हूँ। आप मेरे आत्मीयों का सम्मान करेंगे, उनके हितकर बातें सुनेंगे। मैं आपके दूसरे मंत्रियों का साथ कभी परामर्श नहीं करूँगा। आपसे एकांत में चर्चा किया करूँगा। आप अपने सजातियों के विषय में मेरा परामर्श नहीं लेंगे। मेरे पूर्ववर्ती मंत्रियों के दोषों के लिए भी उन्हें प्राणदंड नहीं देंगे तथा कभी मेरे आत्मीय जनों पर प्रहार नहीं करेंगे। व्याघ्र ने उसकी बात स्वीकार कर ली।
गोमायु व्याघ्र के मंत्री पद पर प्रतिष्ठित हो गया। उसकी प्रशंसा होने लगी। तब राजसेवक संगठित होकर उससे द्वेष करने लगे। वे समूह बनाकर गोमायु के पास आते और उसे मित्र भाव प्रदर्शित कर उसे अपने समान ही दुष्ट मार्ग पर लाने का प्रयत्न करते थे, किंतु वे ऐसा नहीं कर सके। एक दिन उन्होंने व्याघ्र के भोज्य मांस को चुराकर गोमायु के घर में रख दिया। गोमायु ने जान लिया कि मांस चोर कौन है, किंतु वह मौन रहा। उधर क्षुधाग्रस्त व्याघ्र भक्षणार्थ मांस खोजने लगा, किंतु वह उसे नहीं मिला। तब उसने सेवकों को मांसापहारी का पता लगाने की आज्ञा दी, किंतु धूर्त सेवकों ने उसे बताया कि यह आपके मंत्री का ही कार्य है। यह जानकर व्याघ्र क्रोधाविष्ट हो गया और उसने गोमायु के वध का निश्चय किया। उचित अवसर जानकर उसके पूर्व मंत्रियों ने कहा, महाराज, गोमायु ऊपर से धर्मात्मा दिखता है, किंतु वस्तुतः अति कुटिल है। फिर वे गोमायु के स्थान से छिपाया हुआ मांस ले आए। तब व्याघ्र को गोमायु के चोर होने का विश्वास हो गया। अंततः व्याघ्र ने उसके लिए प्राणदंड की आज्ञा दे दी। व्याघ्र का यह निश्चय जब उसकी माता को ज्ञात हुआ, तब वह पुत्र के पास आई और बोली, वत्स, इसमें कोई षड्यंत्र जान पड़ता है, अतः तुम्हें इस बात पर विश्वास नहीं करना चाहिए। एक ओर तो तुम्हारे असाक्ष्य घर में चोरी हुई, साथ ही मांस ऐसे प्राणी के घर में मिला जो उसे नहीं खाता है। इन दोनों बातों पर पहले भली भांति विचार कर लो। तुमने ही उसे मंत्री पद पर आसीन किया है और तुम्हारे सामंतों में भी इसकी ख्याति बढ़ गई है। जो दूसरों के द्वारा मिथ्या कलंक लगाने पर किसी निरपराध को दंड देता है, वह राजा स्वयं ही नष्ट हो जाता है। व्याघ्र की माता अपनी बात समाप्त भी नहीं कर पाई थी कि राज सेवकों में से एक धर्मात्मा प्राणी उठकर मंत्री के प्रति रचे गए षड्यंत्र की सूचना व्याघ्रराज को दे दी। व्याघ्र को सत्य स्थिति का ज्ञात हुआ। तब व्याघ्र ने सम्मानपूर्वक गोमायु को निर्दोष घोषित किया।
गोमायु नीतिज्ञ था। उसने व्याघ्र से प्रायोपवेशन द्वारा प्राणत्याग की आज्ञा मांगी, किंतु व्याघ्र ने उसे स्वीकार नहीं किया। तब गोमायु ने कहा, राजन, पहले तो आपने मुझे सम्मान दिया और फिर अपमानित कर मुझे शत्रु के पद पर पहुंचा दिया। अतः अब मैं आपके समीप रहने योग्य नहीं हूँ। आपने योग्य समझकर मुझे मंत्री बनाया था, किंतु इसके पश्चात अपने दिए वचन को भूलकर मेरा अपमान किया। ऐसी दशा में अब ना मैं आप पर विश्वास कर सकता हूँ और ना आप मुझ पर। आपके मृत्यु परछिद्रान्वेषी है। प्रेम का बंधन बड़ी कठिनाई से टूटता है, परंतु जब वह एक बार टूट जाता है तो फिर नहीं जुड़ पाता। जो प्रेम वारंवार टूटता और जुड़ता रहता है, उसमें स्नेह नहीं होता। सुयोग्य व्यक्ति को पहचानना कठिन है। गोमायु के युक्तियुक्त वचनों से व्याघ्र प्रसन्न हुआ, किंतु गोमायु उसे छोड़कर वन में चला गया। मुनेरपि वनस्थस्य स्वानि कर्माणि कुर्वतः उत्पाद्यन्ते त्रयः पक्षाः मित्रोदासीन शत्रवः। अपने धार्मिक कर्मों में रत वनवासी मुनि के भी शत्रु, मित्र और उदासीन ये तीन पक्ष उत्पन्न हो जाते हैं। दुःखेन सृश्यते भिन्नं सृष्टं दुःखेन भिद्यते भिन्ना श्लिष्टा तो या प्रीतिर्न सा स्नेहेन वर्तते। प्रेम का बंधन बड़ी कठिनाई से टूटता है, परंतु जब वह एक बार टूट जाता है तब बड़ी कठिनाई से जुड़ पाता है। जो प्रेम बार बार टूटता और जुड़ता है उसमें स्नेह नहीं होता।